Hello everyone, my dear class tenth student, alert हो जाइए। अब ये समय ऐसा है कि एग्जाम आ गए हैं पास, तो तैयारी करनी पड़ेगी कुछ खास, तो तरीके बदलने पड़ेंगे। पढ़ाई तो हम लोग कर ही रहे थे, बट तरीके हमें बदलने पड़ेंगे। तो मैं आज लेके आया हूं आपके लिए यहां पे टाइमलाइन। तो हमने जैसा कहा था कि definitesuccess pathshala जो है रिजल्ट ओरिएंटेड वर्क करता है और रिजल्ट के बारे में ही सोचता है। तो अस्सी आउट ऑफ अस्सी लाने के लिए स्ट्रैटेजीज चेंज करनी पड़ेगी। यहां पे अब पूरे काम जो है वो कैसे होने वाले हैं दोस्तों, तो स्मार्ट वर्क के थ्रू होने वाले हैं। हार्ड वर्क का समय अब जा चुका है। मैं विजय ठाकरे आपका स्वागत करता हूं और आज हम लोग शुरुआत करने वाले हैं क्लास टेंथ हिस्ट्री का the rise of nationalism in Europe chapter number one की हम लोग बात करेंगे यहाँ पे टाइमलाइन की। समय कम है तो तैयारी के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, डिवोट होकर काम करना पड़ेगा। चलिए, तो हम लोग आज बात करने वाले हैं लगभग लगभग सोलह सौ अड़सठ से लेके बात करने वाले हैं हम लोग यहां पे नाइनटीन फोर्टीन। इसमें इस वीडियो में पूरे के पूरे जितने ईयर्स है, जितने इवेंट्स है और उसमें अगर कुछ खास है वो सारा कवर यहां पे किया गया है दोस्तों। तो दिल थाम के बैठिए, शुरुआत करने वाले हैं हम लोग यहां पे किसकी, टाइमलाइन की। तो सर सोलह सौ अड़सठ का मतलब सीधा सीधा हो गया सेवनटीन सेंचुरी और नाइनटीन फोर्टीन का मतलब हो गया यहां पे ट्वेंटिएथ सेंचुरी। तो लगभग सेवनटीन से लेके ट्वेंटिएथ सेंचुरी तक के जो भी rise of nationalism में जिस भी तरीके का इवेंट हुआ है वो सारा मैं आपको यहां बताने वाला हूं with the name, with the year and with the event. चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग आते हैं सोलह सौ अड़सठ। तो ये पहला ईयर यूज करा गया है दोस्तों rise of nationalism in Europe में। उस समय पे क्या हुआ इसको हम लोग समझते हैं। The English Parliament which has seized power from monarchy in sixteen sixty-eight। यहाँ पे ये बात समझ में आती है कि जो इंग्लिश पार्लियामेंट है वहां पे मोनार्की सिस्टम जो है अब यहाँ पे खत्म होने वाला है और यहाँ पे कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी आने वाली है। At the end of the protracted conflict was the instrument through which a nation states with England at its center came to be forged. अब यहाँ पे ये कहा गया कि अब ये जो है अपने आप में एक नेशन स्टेट बनने वाला है और यहां से मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है हटने वाली है। इस इवेंट को कहा जाता है ग्लोरियस रेवोल्यूशन। क्या कहा जाता है दोस्तों यहां पे? Glorious revolution. तो सोलह सौ अड़सठ में यहां पे इंग्लैंड जो मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से फ्री हो जाता है और कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ना यहां पे शुरू होता है। दूसरे इवेंट पे आते हैं सेवनटीन ओ सेवन। सेवनटीन ओ सेवन में क्या हुआ भाई यूरोप में? The act of union seventeen oh seven ये कहलाता है, जिसमें इंग्लैंड और स्कॉटलैंड जो है that resulted in the formation of the United Kingdom of Great Britain. तो यहां इंग्लैंड में मिल जाता है स्कॉटलैंड, अब इनको दोनों को मिला के कहा जाता है United Kingdom of Great Britain. That England was able to impose its influence on Scotland. तो स्कॉटलैंड पे प्रेशर बना के इंग्लैंड अपने आप में इसको मिला लेता है, इसको बोलते हैं एक्ट ऑफ यूनियन। क्या बोलते हैं दोस्तों इसको?
Act of union year कौन सा है सर यहाँ पे? सेवनटीन नॉट सेवन। तो सिक्सटीन सिक्सटी एट में क्या हुआ भाई? तो मोनार्की हटी कहां से? इंग्लैंड से। और सेवनटीन ज़ीरो सेवन में क्या हो गया? एक्ट ऑफ यूनियन में स्कॉटलैंड को मिला लिया गया किसमें दोस्तों? यहाँ पे इंग्लैंड में। इंपॉर्टेंट क्या है? The U K parliament met for the first time in October seventeen zero seven. Important event क्या हो गया? यूके पार्लियामेंट में सबसे पहली बार मीटिंग जो है अक्टूबर सेवनटीन ज़ीरो सेवन में होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ सेवनटीन फोर्टी फोर में यूरोप में क्या होता है भाई? Romantics such as the German philosopher Johann Gottfried Herder seventeen seventy four से लेके एटीन नॉट थ्री तक के ये रहे, claimed that true German culture was to be discovered among the common people known as Das Volk। तो यहाँ पे सेवनटीन फोर्टी फोर में रोमांटिसिज्म का कल्चर आता है, जिसमें एक नाम याद रखना है जोहन गॉटफ्राइड हर्डर। ये कहता है कि लड़ाई सिर्फ और सिर्फ आर्म्स के बेसिस पे नहीं की जा सकती, प्यार से भी हम लोग मिल के यहाँ पे रह सकते हैं, जिसमें पोएट्री हो सकती है, सॉन्ग्स हो, तक, हो सकते हैं, फोक टेल्स हो सकता है, या यहाँ पे पोएम्स और ये सारी चीजें हो सकती है। लड़ाई झगड़े बंद करो और प्यार से रहो। ये कौन कहता है? जोहन गॉटफ्राइड हर्डर। ये कब की बात है दोस्तों? यहाँ पे सेवनटीन फोर्टी फोर की बात है, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि ये सर ये जो यहाँ पे आपने लिखा है कॉमन पीपल डैश वॉल की ये है क्या? डैश वॉल का मतलब होता है सिटीजन्स ऑफ the country, और वहां पे इस तरीके का इस नाम का एक डेली न्यूज़पेपर भी छपता था, जो कि कहां छपता था दोस्तों? बर्लिन में छपता था। कहां पे छपता था? बर्लिन में। तो हमें ये समझ में आया सर कि सिक्सटीन सिक्सटी एट, सेवनटीन ज़ीरो सेवन और सेवनटीन फोर्टी फोर की हम लोगों ने यहां पे चर्चा कर ली, ठीक है ना दोस्तों। यहां पे ध्यान से समझिएगा, सिक्सटीन सिक्सटी एट तो हो गया पूरा का पूरा सेवनटीन सेंचुरी। अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं यहां पे एटीन सेंचुरी पे। कहां आ चुके हैं दोस्तों हम लोग यहां पे? एटीन्थ सेंचुरी पे। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ सेवनटीन फोर्टी फोर के बाद आते हैं सेवनटीन एटी नाइन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ईयर है। कैसे? The first clear expression of the nationalism came with the French Revolution in fourteen July seventeen eighty-nine. तो सेवनटीन एटी नाइन में पहली क्या होती है भाई? रिवॉल्यूशन की जो स्ट्रैटेजी है वो यहां पे स्टार्ट होती है। और ये रिवॉल्यूशन कहां से स्टार्ट होता है सर? तो बेस्टिले नाम की एक जगह थी, उस पे अटैक किया जाता है। बेस्टिले था क्या एक्चुअली में? तो ये यहां पे एक जेल थी जिसपे लोगों ने अटैक किया और अटैक करके वहां पे सेवन प्रिजनर्स को छुड़ाया। बट इस लड़ाई में क्या होता है, कमांडर इन चीफ की जो है वो मौत हो जाती है। ओके, यहां तक कि क्लियर है। तो सेवनटीन एटी नाइन में सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट जो है वो है फ्रेंच रेवोल्यूशन। क्या है दोस्तों यहाँ पे? French Revolution. France, as you would remember, was a full-fledged territorial state in seventeen eighty-nine under the rule of the absolute monarch. ऐसा सिस्टम जहां पे कंट्रोल करना मुश्किल हो जाए उसको हम लोग यहां पे बोल सकते हैं डेस्पोटिज्म। क्या बोल सकते हैं? डेस्पोटिज्म। तो यहां पे एब्सोल्यूट मोनार्की सिस्टम चल रहा था और इस समय जो किंग थे वहां पे लुइस सिक्सटीन थे। कौन थे? Louis sixteen. मगर जैसे ही वो किंग बनते हैं उनको एम्प्टी ट्रेजरी मिलती है, जिसके रिजल्ट में वो इस सोसाइटी को तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। The first estate मतलब कि यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं क्लर्की को, the second estate मतलब ले लेते हैं हम लोग यहाँ नॉबल्स को, और यहाँ थर्ड जो है हम लोग ले लेते हैं यहाँ पे थर्ड एस्टेट में आर्टिजन्स और कॉमन पीपल आ जाते हैं। तो एस्टेट्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया, नॉबल्स, क्लर्की और थर्ड एस्टेट। बट प्रॉब्लम ये थी कि उनने टैक्स सिर्फ और सिर्फ किस पे लगाया लगाया फर्स्ट एस्टेट और सेकंड एस्टेट पे। ये कहीं ना कहीं रिवॉल्ट का कारण यहां पे बनता है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, सेवनटीन एटी नाइन में बनता है जैकोबिन क्लब, जो कि मेनली मिडिल क्लास ग्रुप का था, ठीक है। इसको स्टार्ट करता है कौन, फाउंडर मेंबर कौन था इसका, मैक्सिमिलियन रॉबर्स पियरे, ठीक है। Political group of the French Revolution identified with extreme radicalism and the violence. और ये आगे चल के मैक्सिमिलियन रॉबर्स पियरे जो है वो गिलोटीन सिस्टम लाता है, जिसमें बी हेडेड करने का सिस्टम होता है, ठीक है ना भाई। तो जैकोबिन क्लब स्टार्ट किसने किया, मैक्सिमिलियन रॉबर्स पियरे ने। कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट था क्या, बिल्कुल हम लोग एब्सोल्यूट मोनार्क को यहां समझते हैं। The king और the queen is by no means limited and has absolute power, मतलब इनकी पावर को जब कोई रोक ना पाए तो इसको हम लोग बोलते हैं यहां पे एब्सोल्यूट मोनार्क। क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट मोनार्क। बट ये ईयर कौन सा है सर, तो सेवनटीन एटी नाइन है। बट इसके पहले हम लोगों ने कौन कौन से ईयर पढ़ लिए सर, यहां पे लिख देते हैं एक बार, सिक्सटीन सिक्सटी एट, सेवनटीन ज़ीरो सेवन और सेवनटीन फोर्टी फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सेवनटीन नाइंटी में क्या इवेंट होता है, French armies which moved into Holland. अब ये फ्रेंच आर्मी किस तरफ बढ़ती है सर, हॉलैंड की तरफ बढ़ती है। क्यों? क्योंकि यहां पे इनको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा, टेरिटोरियल एक्सपांशन ये करना चाहते हैं, क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि हमारे लोगों के पास जब पैसा नहीं रहेगा तो हम सर्वाइव कैसा करेंगे, तो एक्सपांशन के लिए ये अटैक करते हैं हॉलैंड पे, उसके बाद बेल्जियम पे, स्विट्जरलैंड पे और यहाँ पे इटली पे भी सेवनटीन नाइंटी में क्या हो जाता है, अटैक हो जाता है। तो सिक्सटीन सिक्सटी एट में क्या हुआ दोस्तों, हम लोगों को ये पता है कि सिक्सटीन सिक्सटी एट से यूरोप में कुछ चेंजेस आना शुरू होते हैं। सेवनटीन ज़ीरो सेवन में एक्ट ऑफ यूनियन बनता है, फिर उसके बाद सेवनटीन फोर्टी फोर में कुछ चेंजेस आते हैं और इस तरीके से हम लोग सेवनटीन एटी नाइन और हम लोग आगे पहुंच चुके हैं सेवनटीन नाइंटी पे। अब हम लोग एक और ईयर पे आते हैं जिसको बोलते हैं सेवनटीन नाइंटी टू, जिसमें हम लोग जैकोबिन्स की बात करते हैं। इन लोगों के जो कपड़े पहनने का तरीका था उसको बोला जाता था सेंट क्लोटस। क्या कहा जाता था? सेंट क्लोटस, ठीक है ना, जिसमें नी ब्रीच की बात की जाती है। किसमें बात करी जाती है भैया? सेंट क्लोटस में नी ब्रीचेस की बात की जाती है। On twenty first September seventeen ninety-two, the Jacobin Club abolished monarchy. और सेवनटीन नाइंटी टू में क्या होता है, मोनार्की को वहां पे अबॉलिश कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है। And declared France a republic. तो सेवनटीन नाइंटी टू में फ्रांस को क्या बना दिया दोस्तों, यहां पे रिपब्लिक बना दिया, ठीक है। चलिए यहां पे ईयर की हम लोग बात करें तो यहां पे हम लोगों ने अभी छह ईयर याद कर लिए, sixteen sixty eight, seventeen oh seven, seventeen forty four, seventeen eighty nine, सेवनटीन नाइंटी और सेवनटीन नाइंटी टू। चलिए एक बार फिर से हम लोग देखते हैं याद करने के लिए। सिक्सटीन सिक्सटी एट में क्या हुआ भाई यहाँ पे, तो ये चीज हुई कि इंग्लिश पार्लियामेंट बनी, मोनार्की हटी। सेवनटीन ज़ीरो सेवन में एक्ट ऑफ यूनियन बना, उसमें क्या करा गया, इंग्लैंड में किसको मिलना पड़ गया, स्कॉटलैंड को मिलना पड़ गया। सेवनटीन फोर्टी फोर में क्या हुआ, रोमांटिसिज्म आया। इसमें एक नाम याद रखना है, क्या नाम याद रखना है sir, German philosopher Johann Gottfried Herder याद रखना है। इसने रोमांटिसिज्म का कॉन्सेप्ट दिया। आगे हम लोग बढ़ते हैं, सेवनटीन एटी नाइन में क्या हुआ सर, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, जिसमें लुइस सिक्सटीन को एट the end क्या कर दिया गया, हरा दिया गया। और ये कब होता है सर, फोर्टीन जुलाई सेवनटीन एटी नाइन में होता है। सेवनटीन नाइंटी में आते हैं, सेवनटीन नाइंटी में फ्रेंच आर्मीज ने अटैक करना शुरू किया, जिसमें हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली पे चारों जगह अटैक किया गया। सेवनटीन नाइंटी टू में France now become a republic, ठीक है, अब फ्रांस क्या बन जाता है यहाँ पे, रिपब्लिक बन जाता है। चलिए तो बट हम लोगों को याद करते हुए चलना है दोस्तों, कुछ भी भूलना नहीं है। तो याद करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर, रिकैप करते रहना पड़ेगा। तो हम लोगों को याद हो गया है सर सिक्सटीन सिक्सटी एट, ठीक है, उसके बाद सेवनटीन ज़ीरो सेवन, उसके बाद सेवनटीन फोर्टी फोर, उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं सर यहाँ पे सेवनटीन एटी नाइन, उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं सर सेवनटीन नाइंटी टू, ठीक है ना भाई। चलिए ऐसे धीरे धीरे करके हम लोग याद करते हैं। सेवनटीन नाइंटी एट पे हम लोग आते हैं जर्मन एल्मेनेक। जर्मन एल्मेनेक का मतलब यहाँ पे हो गया दोस्तों कैलेंडर से, कैसे हो गया यहाँ पे, कैलेंडर से, ठीक है। Designed by a journalist known as the Andreas Rebmann. इसका नाम याद रखना है कि जर्मन एल्मेनेक बनाने वाला जो पर्सन था उसका नाम था एंड्रियस रेबमैन, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ गए दोस्तों हम लोग यहाँ पे सेवनटीन नाइंटी एट पे, इस समय पे जर्मन एल्मेनेक बनता है, जो कि बनाने वाला पर्सन जो है उसका नाम है एंड्रियस रेबमैन, ठीक है। ये एल्मेनेक का मतलब क्या होता है, एक ऐसी बुक जो हर साल छपे, और जनरली इसको हम लोग कैलेंडर भी यहाँ पे कह सकते हैं, ओके। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट सेंचुरी पे आ जाते हैं दोस्तों हम लोग। अब ये एटीन ज़ीरो वन आ गया। एटीन ज़ीरो वन का मतलब हो गया दोस्तों यहाँ पे नाइनटीन्थ सेंचुरी। I repeat, यहाँ पे एटीन ज़ीरो वन का हो गया मतलब नाइनटीन्थ सेंचुरी। क्यों? क्योंकि ये एटीन ज़ीरो वन से लेके बात करेंगे एटीन नाइंटी नाइन की। चलो ध्यान से समझते हैं। Ireland was forcibly incorporated into the United Kingdom. हम लोगों ने अभी सेवनटीन ज़ीरो सेवन पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने एक्ट ऑफ यूनियन की बात करी थी, जिसमें इंग्लैंड में स्कॉटलैंड मिल गया था भाई, ठीक है। अब एटीन ज़ीरो वन में क्या होता है, आयरलैंड में कौन मिल जाता है भाई, यूनाइटेड किंगडम मिल यूनाइटेड किंगडम में आयरलैंड को मिला दिया जाता है। कब मिला दिया जाता है सर, एटीन ज़ीरो वन में। Peerage of Ireland consist of those titles of the lord और the Kings, ठीक है, ये वर्ड कहीं कहीं पे यूज किया जाता है। एटीन ज़ीरो थ्री में क्या होता है सर, यहाँ पे Britain declared war on France. अब यहाँ पे ब्रिटेन जो है वॉर जो है कर देता है किसके साथ, फ्रांस के साथ, and would remain at war for over a decade. और ये लंबे समय तक के इनकी लड़ाई जो है वो चलती रहती है। कब से सर, तो एटीन ज़ीरो थ्री से ये लड़ाई कंटिन्यूअसली चलते रहती है। एटीन ज़ीरो फोर ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों एटीन ज़ीरो फोर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पे नेपोलियन की एंट्री हो जाती है भाई, नेपोलियन बोनापार्ट, ठीक है। इसको सिविल कोड या नेपोलियनिक कोड भी कहा जाता है। इसके तीन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
Did away with all privileges based on birth. सबसे इंपॉर्टेंट बात इसने ये कही कि जितनी भी प्रिविलेजेस बर्थ के हिसाब से मिली है उन सबको क्या करा जाए, खत्म किया जाए। दूसरा, equality before the law, law के सामने सारे ही लोग जो है वो क्या होंगे यहाँ पे, इक्वल होंगे। Secure the rights to property, और जिसकी भी जो भी संपत्ति है उनके राइट्स को यहाँ पे बचाया जाए। तो सेवनटीन नाइंटी एट में जर्मन एल्मेनेक बना, जो कि ईयरली पब्लिश होने वाली बुक थी, जिसको हम लोग इजी लैंग्वेज में कैलेंडर भी कह सकते हैं। एटीन ज़ीरो वन में क्या होता है, आयरलैंड को फोर्सिबली मिला लिया जाता है, कहां पे, यूनाइटेड किंगडम में। एटीन ज़ीरो थ्री में क्या होता है, ब्रिटेन जो है वॉर डिक्लेयर कर देता है, किसके अगेंस्ट में, फ्रांस में। और एटीन ज़ीरो फोर में सिविल कोड या नेपोलियनिक कोड आता है, जिसमें तीन पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट ये कि यहां पे कोई भी प्रिविलेजेस बाय बर्थ नहीं होगी, दूसरा इक्वालिटी बिफोर लॉ होगा, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहां पे राइट टू प्रॉपर्टी दी जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइमलाइन के सिलसिले में आगे बढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पे एटीन ज़ीरो सेवन आता है। एटीन ज़ीरो सेवन में बोलता है Italian revolutionary known as Giuseppe Mazzini. ठीक है भाई, गिउसेप्पे मज़ीनी की बात हो रही है यहाँ पे। Born in Genoa, member of the secret society known as the Carbonari. ये जो नाम है गिउसेप्पे मज़ीनी, ये सीक्रेट सोसाइटी का मेंबर था। कहां पे थी ये सर? तो ये कार्बोनारी नाम से काम कर रही थी। कहां पे सर? तो ये बॉर्न होता है इसका गियोना में। ठीक है, आगे ध्यान से समझते हैं। टू मोर अंडरग्राउंड सोसाइटीज बनाता है ये। पहली जो है उसको बोलते हैं हम लोग यंग इटली, जो कि बनते हैं मार्सेलिस में, और दूसरा बनता है यंग यूरोप, जो कि बनता है यहाँ पे बर्न में। तो एटीन ज़ीरो सेवन के ये इंपॉर्टेंट इवेंट याद रखने हैं, नाम याद रखना है गिउसेप्पे मज़ीनी, उसका बॉर्न होता है गियोना में और वो एक कार्बोनारी सीक्रेट सोसाइटी का मेंबर होता है। उसके बाद वो दो नई सीक्रेट सोसाइटी बनाता है, जो कि यंग इटली नाम से मार्सेलिस और दूसरा जो है यंग यूरोप नाम से बनाता है कहां पे, बर्न में। ठीक है, बर्न बोले तो स्विट्जरलैंड, क्या बोले तो स्विट्जरलैंड। एटीन थर्टीन में आते हैं the battle of Leipzig at the Leipzig Saxony. ये कहां पे भैया? सैक्सोनी की एक जगह है लेप्जिग। ठीक है, the coalition armies of the Austria, Prussia, Sweden and Russia led by the Tsar Alexander one and Karl von Schwarzenberg defeated French emperor known as the Napoleon. तो नेपोलियन जो जो चीजें हारते गया, जो जो कंट्री हारते गया, वो सब बैटल ऑफ लेप्जिग में क्या करता जाता है, वो वो पोस्ट कार्ड टाइप में फेंकते जाता है, जो जो कंट्री से वो हार जाता है। तो इसको बोलते हैं हम लोग बैटल ऑफ लेप्जिग। क्या बोलते हैं दोस्तों? Battle of Leipzig. कब हुई दोस्तों? यहाँ पे एटीन थर्टीन में होती है। आगे बात करते हैं एटीन फिफ्टीन आता है, ये इंपॉर्टेंट ईयर है। जैसे एटीन ज़ीरो फोर मैंने बोला आपको बहुत इंपॉर्टेंट ईयर है, नेपोलियनिक कोड, या तो मैं क्या बोल सकता हूं उसको सिविल कोड। ऐसे एटीन फिफ्टीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या हुआ सर? इसमें होती है ट्रीटी ऑफ वियना। क्या होती है दोस्तों यहाँ पे? Treaty of Vienna, a formal agreement of the allied powers Austria, Great Britain, Prussia and Russia. ठीक है, अब सर आप ये बोलते हैं कि याद नहीं होता है सर कि ट्रीटी ऑफ वियना में कौन एलाइड पावर थे और कौन जो है ये यहां पे दूसरे अगेंस्ट में खड़े थे एलाइड पावर में, आपको याद रखना है पर्व। क्या याद रखना है दोस्तों? पर्व। पर्व का मतलब होता है प्रूशिया, ऑस्ट्रिया, रशिया और यहां पे ब्रिटेन। पर्व याद रखेंगे आप ट्रीटी ऑफ वियना में, ठीक है। तो ये हो गई सारी की सारी सर यहां पे एलाइड पावर्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, committing them to wage war against the Napoleon. किसके अगेंस्ट में वॉर कर देते हैं दोस्तों? यहां पे नेपोलियन के अगेंस्ट में वॉर कर देते हैं। और यहां पे होती है इनके बीच में ट्रीटी ऑफ वियना, ठीक है। अब ध्यान से समझते हैं इसमें ट्रीटी ऑफ वियना में क्या क्या होता है। अब ये जो ट्रीटी होती है तो लड़ाई के बाद हुई होगी, तो ये जो लड़ाई होती है उसको कहा जाता है सर बैटल ऑफ वाटरलू, ठीक है। इसमें कौन हार जाता है? नेपोलियन बोनापार्ट हार जाता है। बट एग्रीमेंट में क्या क्या लिखा जाता है? पहला, बॉर्बन डायनेस्टी जो है वो रिटर्न टू पावर हो जाएगी, मतलब बॉर्बन डायनेस्टी वापस यहां पे राज करेगी, कहां पे? फ्रांस पे। दूसरा, फ्रांस ने जितनी भी टेरिटरीज पे कब्जा किया था उन सबको यहां पे फ्री करना पड़ेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, to prevent further French expansion. अब फ्रांस जो है एक्सपांशन नहीं कर सकता, उसके लिए यहां पे क्या बना दी गई भाई भाई यहां पे बना दी गई बॉर्डर्स। क्या बना दी गई दोस्तों यहां पे? बॉर्डर्स, ठीक है। तो ट्रीटी ऑफ वियना, अब ध्यान से समझिएगा याद कैसे करना है। ट्रीटी ऑफ वियना, तीन वर्ड्स और यहां पे तीन ही पॉइंट। पहला, बॉर्बन डायनेस्टी को रिमेन अपने पावर पे आना है। फ्रांस ने जितनी भी एक्वायर्ड करी थी संपत्ति उन सबको छोड़ना पड़ेगा। फ्रांस और अपनी क्या बनाएगा? बॉर्डर बनाएगा। तो ट्रीटी ऑफ वियना में बेस्ट फ्रेंड्स फॉरएवर हो गए। और यहां पे लोगों को याद करना है, एलाइज पावर जो थी वो थी पर्व नाम से। पर्व नाम से चार कंट्री, प्रूशिया, ऑस्ट्रिया, रशिया और ये हो गया यहां पे ब्रिटेन, ठीक है। तो ये प्रूशिया, ऑस्ट्रिया यहाँ पे और are for क्या हो गया? रशिया, और बी फॉर क्या हो गया दोस्तों यहाँ पे? ब्रिटेन। ये लोगों ने ट्रीटी ऑफ वियना करी बी एफ एफ नाम से, बॉर्बन रिस्टोर इट्स पावर, ठीक है। नेक्स्ट हो गया भैया कि फ्रांस को जितनी भी एक्वायर्ड टेरिटरी करी थी वो छोड़नी पड़ेगी और फ्रांस को अपनी बाउंड्री बनानी पड़ेगी। तो इस तरीके से हम लोग पहुंच जाते हैं दोस्तों यहाँ पे एटीन फिफ्टीन में। आगे बढ़ते हैं एटीन ट्वेंटी पे आते हैं। क्या इवेंट हुआ यहाँ पे? The true nature of conservative monarchies of century Europe which did not allow the ideas of liberalism and individual freedom to flourish. अब यहां पे कंजर्वेटिव जो है वो बहुत एक्टिव रोल प्ले करने लगते हैं। वो कहते हैं कि भाई सारी चीजें होगी मगर स्लोली यहां पे चेंज होना चाहिए, एकदम से चेंज यहां पे नहीं होना चाहिए। Okay, In the picture, the club has thinkers, but they do not have the power to express their thoughts. बहुत सारे लोग देख तो रहे थे ये चेंज होते हुए, बट वो इनके अगेंस्ट में वॉइस रेज नहीं कर सकते थे। एटीन ट्वेंटी वन में क्या होता है सर यहाँ पे? The Greek war of independence होती है। क्या होती है? ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कब होती है सर? एटीन ट्वेंटी वन में होती है, अगेंस्ट the Ottoman empire, जो कि टर्की से पूरा राज करता था। बिटवीन एटीन ट्वेंटी वन से लेके एटीन ट्वेंटी नाइन तक के ये चलती रहती है। तो जो ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस होती है वो कब होती है दोस्तों? यहाँ पे एटीन ट्वेंटी वन में होती है। किससे लड़ते हैं ये लोग? तो ऑटोमन एम्पायर से फाइट करते हैं। किससे? ऑटोमन एम्पायर से। एटीन ट्वेंटी फोर में मैं आता हूं, the English poet Lord Byron. Lord Byron ये कहते हैं भैया लड़ाई झगड़े खत्म करो, लड़ाई झगड़े से कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो जो पोएट था जिसका नाम था Lord Byron, organize fund and later went to fight in the war where he died of fever. ठीक है, तो लॉर्ड बायरन का कंट्रीब्यूशन अठारह सौ चौवालीस में एक फाइट के लिए रहता है, बट फाइट कैसी है भाई, पीसफुली फाइट करना, लड़ाई झगड़े यहां पे नहीं करना है। अठारह सौ तीस में जुलाई रेवोल्यूशन होता है या सेकंड फ्रेंच रेवोल्यूशन होता है, ये ईयर याद रखना है। फर्स्ट फ्रेंच रेवोल्यूशन कब हुआ था तो सेवनटीन एटी नाइन में। सेकंड कब होता है सर तो अठारह सौ तीस में होता है। इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे जुलाई रेवोल्यूशन। क्या बोलते हैं? July revolution. It led to the overthrow of King Charles ten. तो चार्ल्स टेन को उठा के यहां से हटा दिया जाता है, भगा दिया जाता है, हरा दिया जाता है। The French Bourbon monarch and the ascent of the cousin Louis Philippe. ये किसका कजिन होता है तो लुइस फिलिप का ये कजिन होता है, ठीक है, ड्यूक ऑफ ऑर्लियंस। तो अठारह सौ तीस में क्या हुआ सर, यहाँ पे अठारह सौ तीस में एक काम हुआ, क्या हुआ दोस्तों यहाँ पे अठारह सौ तीस में एक इवेंट याद रखना है हमें कि जुलाई रेवोल्यूशन, या तो हम लोग बोलते बोलते हैं इसको सेकेंड फ्रेंच रेवोल्यूशन। अठारह सौ तीस के बाद अठारह सौ अड़तालीस में आते हैं, ये भी ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ अठारह सौ अड़तालीस, इसको हम लोग बोलते हैं फेब्रुअरी रेवोल्यूशन। क्या बोलते हैं दोस्तों? February revolution. Period of civil unrest in France. धीरे धीरे करके अब मोनार्की को हटाने के लिए सिविल अनरेस्ट स्टार्ट हो जाता है। लोग बहुत दिली इच्छा चाहते हैं कि अब ये राजाओं को यहां से पूरी तरीके से हटा दिया जाए। That led to the collapse of July monarchy and foundation of the French Second Republic. चाहते हैं कि जो जुलाई रेवोल्यूशन हुआ था वो सारा खत्म हो जाए और यहाँ पे फेब्रुअरी रेवोल्यूशन में पूरी तरीके से फ्रांस को रिपब्लिक बना दिया जाए। Leading to the abdication of the King Louis Philippe on twenty four February, और लुइस फिलिप को हटा के यहाँ पे उसको खत्म कर दिया जाता है मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को। Subsequent proclamation of the Second Republic, और कहीं ना कहीं सेकंड रिपब्लिक यहाँ पे बना दी जाते हैं। नेक्स्ट ईयर पे आते हैं eighteen fifty nine, Sardinia Piedmont in a diplomatic alliance with the France. Sardinia Piedmont किसके साथ मिल जाता है? फ्रांस के साथ मिल जाता है। Defeated the Austrian forces in eighteen fifty nine, और ऑस्ट्रिया की जो फोर्सेस है उसको ये यहाँ पे हरा देता है। Court Count Camillo di Cavour was the chief minister of Sardinia Piedmont. उस समय पे जो काउंट कैमिलो डी कैवोर था ये चीफ मिनिस्टर था सर्डिया पेडामोंट का state, who led the movement of unify the regions of Italy. तो ये चीफ मिनिस्टर ही मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? इटली की यूनिफिकेशन के लिए। ये एग्जाम में पूछा जाएगा। He spoke French much better than he did Italian. तो ये फ्रांस की जो लैंग्वेज है फ्रेंच अच्छे से बोल पाता था बट इटालियन अच्छे से नहीं बोल पाता था। एटीन सिक्सटी वन में होता है क्या भाई, विक्टर एमिनुअल सेकंड जो था, जो कि किंग था सर्डिया का, सर्डिनिया का, when he assumed the title of king of Italy and became the first king of an independent united Italy. तो जो यहाँ पे विक्टर एमिनुअल सेकंड है वो यूनाइटेड इटली का क्या बनता है? पहला किंग बनता है सर। कब बनता है ये? एटीन सिक्सटी वन में बनता है। एटीन सेवेंटी वन में कौन सा इवेंट होता है, ध्यान देते हैं, the Balkans disputed area for the First World War. याद रहेगा क्या?
इसी के कारण कहीं ना कहीं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता है। चलिए, the Balkans which was a series of source of nationalist tension in Europe. तो यूरोप में जितने भी लड़ाई झगड़े हो रहे थे वो बाल्कन्स के कारण हो रहे थे। कब से? अठारह सौ इकहत्तर के बाद से। Was a region comprising of the Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia, Serbia and Montenegro, whose inhabitants were broadly known as Slavs. मगर यहाँ के जितने भी लोग थे उनको कहा जाता था स्लेव्स। स्लेव्स का मतलब होता है कि किसी के अंडर गुलाम रहने वाले जो है उनको कहा जाता है स्लेव्स। तो बाल्कन्स में रहने वाले जितने भी लोग थे उनको एक टाइटल दे दो, स्लेव्स। क्या नाम दे दो? कब की बात है सर ये? अठारह सौ इकहत्तर की बात है, ठीक है। तो कौन कौन सी कंट्री है इसमें लिखा हुआ है और एट the end इनको क्या बोलना है? अठारह सौ इकहत्तर में स्लेव्स बोलना है, ठीक है भाई। चलिए, अब नाइनटीन फोर्टीन में क्या हुआ? यही बाल्कन्स के कारण क्या होता है? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता है और दो ग्रुप के बीच में होता है। पहला होता है एलाइज और दूसरा होता है सेंट्रल पावर। एलाइज में कौन कौन सी कंट्री हम लोग देखते हैं? The allies और the entity powers were an international military coalition. इनका जो कोएलिशन होता है वो इंटरनेशनल लेवल पे मिलिट्री का होता है। Led by the France, United Kingdom, Russia, the United States, Italy, Japan against the central power of Germany, Austria, Hungary, the Ottoman Empire and the Bulgaria in the World War One, nineteen fourteen से लेके नाइनटीन एटीन। अगर यहाँ हम लोग सेंट्रल पावर्स की बात करते हैं तो कौन कौन आ जाता है यहाँ पे? The central power also known as the Central Empire. तो सेंट्रल पावर को क्या नाम देना हम लोग को यहाँ पे? Central Empires were one of the two main coalition that fought in World War One. अब यहाँ पे ये दो ग्रुप की बात करते हैं हम लोग। It consisted of the Germany, Austria Hungary and the Ottoman Empire and Bulgaria. This was also known as the Quadruple Alliance. इसको हम लोग क्वाड्रपल अलायंस भी बोलते हैं। बट सर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि याद कैसे करना है कि कौन कौन से ग्रुप्स थे यहाँ पे। चलिए, तो इसको याद करने का तरीका यह है, एक तो थी यहाँ पे सेंट्रल पावर और दूसरी जो थी वो थी अलाइज, ठीक है। अब यहां पे हम लोग सेंट्रल पावर की बात कर लेते हैं। सेंट्रल पावर में आ जाएगा आपका जर्मनी, ठीक है, उसके बाद ऑस्ट्रिया हंगरी, ठीक है, और यहां पे आ जाएगा भाई टर्की में एक एम्पायर काम कर रहा था जिसको हम लोग बोलते हैं ऑटोमैन एम्पायर, ठीक है। एलाइज में अगर हम लोग बात करें तो यहां पे ट्रिपल यू एफ लिखना है, ठीक है। इसके बीच में लड़ाई होती है तो हम लोग क्या कहते हैं इसको? घाट पे जाके उफ करना। क्या बोलते हैं? घाट पे जाके उफ करना। कैसे? जी का मतलब हुआ जर्मनी, एच का मतलब हुआ हंगरी, ए का मतलब हो गया यहाँ पे ऑस्ट्रिया, टी का मतलब हो गया यहाँ पे ऑटोमन एम्पायर टर्की, और उफ का मतलब यू का मतलब है दोस्तों यहाँ पे यू एस ए, फिर दूसरा जो यू है उसका मतलब है यू एस एस आर, तीसरा जो यू है उसका मतलब है यू के, और एफ का मतलब है दोस्तों यहाँ पे फ्रांस, ठीक है। अब यहां जी का मतलब मैंने आपको अभी बताया जर्मनी, फिर मैंने बताया एच का मतलब होता है यहां पे हंगरी, यहां पे ए का मतलब होता है ऑस्ट्रिया, और टी का मतलब होता है टर्की, और ये जो टर्की में जो एम्पायर काम कर रहा था उसका नाम था यहां पे ऑटोमैन एम्पायर। ठीक बात है। तो इस तरीके से ये एलाइज और सेंट्रल पावर के बीच में लड़ाई होती है, और ये जो लड़ाई होती है वो मैंने याद करवा दिया, उफ और घाट, घाट पे जाके उफ करना कहलाता है वर्ल्ड वॉर वन। और इसका कारण क्या था दोस्तों? एक ही कारण था, बाल्कन्स। और बाल्कन्स के लोगों को क्या कहा जाता था उस समय? तो कहा जाता था स्लेव्स। क्या कहा जाता था दोस्तों यहाँ पे? स्लेव्स। यहां तक के कहानी क्लियर हो गई। चलिए, तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा सर कि सिक्सटीन, ध्यान दीजिएगा, तो हम लोगों ने पढ़ा सर यहां पे अभी सोलह सौ अड़सठ से लेके उन्नीस सौ चौदह के बीच में जितने भी इवेंट्स हुए हैं वो कब हुए हैं, क्या इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थी, इन सब की बारे में हम लोगों ने जो है डिटेल्ड यहां पे डिस्कशन कर लिया दोस्तों। तो यहां पे मैं समझूं तो सेवनटीन सेंचुरी से लेके ट्वेंटिएथ सेंचुरी के बीच का पूरा डेटा टाइमलाइन जो है हमें याद हो गया है, और ये सारी चीजें जो है board exam point of view से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें एक ही जगह पे, सिर्फ एक जगह पे मिल सकती है, कहां पे? definitesuccess pathshala पे। बट ऐसे ही शानदार और जानदार वीडियोस के लिए बने रहना पड़ेगा, करना पड़ेगा एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। इन सारी चीजों की डिटेल जो है वो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप हमसे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उसके लिए कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है this and this. ऐसी ही वीडियोस के लिए मेरे साथ बने रहिए। Thanks for watching all.